दोस्तों, गुलदाउदी की पोटिंग के टाइम आ गई। ये फास्ट पोटिंग है। ये मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप फास्ट पोटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे जो माली हैं, हमारे मोन्टू घोड़े, ये फास्ट पोटिंग कर रहे हैं। उसके पहले क्या करना पड़ेगा, आपको मिट्टी बनाना पड़ेगा। मिट्टी का तैयार करने का तरीका मैं दिखाता हूँ कैसे आपको मिट्टी तैयार करना है। ये जो दोमट मिट्टी है, प्लेन दोमट मिट्टी लेके उसमें आपको चूना या लाइम, जो हमारा वाइट वॉश होता है, वो जो चूना, करीब यहाँ पर देखिए चार बोरी भरकर मिट्टी है, उसमें हम देंगे करीब एक किलो का करीब चूना इसमें डाल रहे हैं। ये लाइम है, लाइम पाउडर चूना जो हम लोग वाइट वॉश में यूज करते हैं, वो चूना देना पड़ेगा अच्छी तरह से। उसके बाद करीब हम उसमें देंगे दो किलो के करीब हम इसमें देंगे जो है हॉर्न मिल, जिसको हम सिंग चाचा कहते हैं, हॉर्न मिल। ये हॉर्न मिल देते हैं, इसमें नाइट्रोजन का बहुत अच्छा सोर्स रहता है और ये छोटे पौधे के लिए बहुत अच्छा रहता है, तो इसलिए हम इसमें हॉर्न मिल मिलाते हैं। ये कम से कम आप करेंगे एक से डेढ़ महीना पहले ये काम आप करके रखें, मिट्टी को तैयार करके रखें, क्योंकि साथ साथ मिट्टी बनाने से उसमें चूना रहेगा और अदर चीज़ें रहेगी तो उसमें छोटे छोटे पौधे जो है उसमें नुकसान हो सकता है। इसको अच्छी तरह से मिक्सअप कर लें। मिक्सअप करने के बाद इसमें आप पानी डाल दें, हल्का सा पानी आप छिड़क दें। हल्का सा पानी छिड़कने के बाद आप इसको रख दें करीब एक से डेढ़ महीना। आपको कुछ नहीं करना है, ये शेड का नीचे करना है ताकि बारिश में नहीं भीजे। और ये देखिए इसमें पानी दे के ये करीब एक से डेढ़ महीने रख देने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। एक से डेढ़ महीने बाद ये जो मिट्टी है ये करीब डेढ़ महीना पहले तैयार की गई थी, ये मिट्टी अब तैयार हो गई है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर ले। मिक्स करने के बाद ये जो पौधा है, ये पौधे गुलदाउदी के पौधे ये खरीद के लाए हैं बंच में, हमारे यहाँ मिलते हैं, खुला लेने से करीब तीन रुपये पीस में आते हैं। ये गुलदाउदी का हमने करीब पचास वैरायटी के गुलदाउदी लाए हैं। अभी हम करीब डेढ़ सौ के पॉट में फिटिंग करते हैं। ये तीन इंच का गमला है, तीन इंच के गमले में ये देखिए इस तरह से फिटिंग किया जाता है। अभी आप पौधा ला रहे हैं तो आप इसके तीन इंच के गमले में इसको फिटिंग करके रख दें, ताकि अब इसको धीरे धीरे मैं आपको पाँच छः स्पॉट में, पाँच छः एपिसोड में दिखाऊंगा क्या क्या करना है। अभी जो है अगस्त का महीना शुरू हो गया है, ये राइट टाइम है गुलदाउदी में। इस तरह से आप फिटिंग कर लें। फिटिंग करने के बाद कैसे पानी देना है, कैसे इसका केयर करना है, सारा मैं दिखाता हूँ। अभी आपको खाद वगैरह कुछ देने की ज़रूरत नहीं है, कम से कम हम देंगे दस से बारह दिन बाद जब इसमें तैयार हो जाएगा पौधा तब हम इसमें खाद के बारे में बताएंगे। इसके पहले क्या करते हैं, इसको फिटिंग कर लेते हैं पूरा। हमारे पास करीब अभी पाँच सौ पौधा हमने लाया है, करीब डेढ़ हज़ार हम पौधे लगाते हैं इसका गमले में। उसके बाद हमारा गार्डन में भी होता है। ये देखिए फिटिंग करने के बाद एक जगह हम लोग स्टॉक करते हैं। स्टॉक करने के बाद दिखाते हैं ये स्टॉक करने का तरीका। ये एक जगह हम लोग स्टॉक करते हैं। स्टॉक करने के बाद इसलिए स्टॉक करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर देखिए बेंच लगा हुआ है, बेंच के ऊपर होगला पत्ता की चटाई दी हुई है ताकि इसके छाया बना सके, थोड़ा सा हल्का शेड बनाया जा सके। ये देखिए यहाँ पर रख दिया जाता है। रखने के बाद ये जो पौधे हैं इसमें अच्छी तरह से पानी डाला जाता है। पहले बार जो है पानी भर के पानी दिया जाता है। उसके बाद से जब एक दिन बाद बाद थोड़ा थोड़ा पानी दिया जाता है, जहाँ जहाँ मिट्टी सूख जाती है, मिट्टी हल्की हल्की सूखने के बाद जब देखते हैं पानी की ज़रूरत है तब तब पानी दिया जाता है। अब रोज़ रोज़ हर दिन पूरा पानी नहीं दिया जाता। ऊपर में शेड दिया गया है, ऊपर देखिए पॉलीसेड है और इस तरह से देखिए ये पानी दे दिया गया है।
और इस तरह से लगाने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ कि आपको पहले तो क्या है, ऊपर से बारिश से बचाना है, ऊपर शेड है पॉलीशेड, ताकि बारिश से बचे। उसके बाद धूप से भी बचाना है, क्योंकि कड़ी धूप आती है अगस्त सितंबर महीने में, धूप भी कड़ी होती है, गर्मी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, इसलिए हमारा जो ऊपर शेड दिया जाता है, होगला पत्ता की या अच्छे चटाई है या फिर कोई आपके पास कपड़ा है, साड़ी है, धोती है, उसके आप कवर कर दीजिए और उसको शाम को आपको खोल देना पड़ेगा। ये मैं आपको दिखाता हूँ इस तरह से। देखिए हमारे करीब 500 हम हमने छोटे छोटे गमले में, 3 इंच के गमले में करीब 500 पौधे हम यहाँ पर फिट किए हुए हैं। उसके देखिए पूरा आज ही फिट किया हुआ है पूरा पौधे, और इसको हम इस तरह से सेव करके रखते हैं। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ ये जो पौधे लाए हैं इसमें पहले पानी दे देते हैं। उसके बाद देखिए ये जो चटाई दी है, ये बेंच दिया हुआ है, बेंच और चटाई यहाँ पर जो है हमारे शौकत अली से एक वो भी पॉटिंग फिट करना है, जो लास्ट टाइम की पॉटिंग है, ये अभी काम चल रहा है इसका, आज कंप्लीट हो जाएगा। उसमें पानी देकर हम रख देंगे और सेम शेड बना देंगे उसमें। देखिए मैं शेड बनाने का तरीका दिखाता हूँ। ये चटाई है, होगला पत्ते की चटाई, ये बेंच देखे, यहाँ पर रॉड देखे, यहाँ पर जगह बनाई गई है, उसमें ये देखिए छावनी बनाई गई है। ये जो रॉड देखे, दोनों साइड में रॉड देखे, और इसमें देखिए होगला पत्ता की छावनी दी हुई है। ये ढक दिया जाता है और शाम को 4 से 5 बजे फिर खोल दिया जाता है ताकि ओस गिरे, हवा का चलाचल अच्छा तरह से हो। शाम के बाद ये पूरा खोल देना पड़ता है ताकि अगर आप खोलेंगे नहीं तो इसमें फंगस का अटैक आ सकता है। तो इस तरह से आप रख दीजिए। फिर जब 5 बजे ये इस तरह से अभी रख देते हैं धूप के टाइम में, जब 5 बज जाए, जब पूरी धूप ख़त्म हो जाए, तब आपको इसको चटाई को फिर से आपको उघाड़ देना पड़ेगा ताकि हवा का चलाचल हो पूरा, ओस गिरे, हल्की सी ओस गिरे। इससे क्या होगा, पौधा जो है पनपता रहेगा। फिर कल आप 7 बजे 8 बजे फिर इस तरह से सेटिंग कर देंगे। तो इस तरह से देखिए ये तैयार हो गया है। और आपको अभी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, हर दिन एक दिन बाद बाद थोड़ा थोड़ा पानी देते रहें और सुबह शाम आप इसको ऊपर सेट का ध्यान रखें, इतना ही करें। उसके बाद आप कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। 10 दिन बाद मैं आपको और एक वीडियो अपलोड करूँगा, ये पार्ट 2 होगा ये वीडियो का। इस तरह से कुछ पार्ट में मैं वीडियो दिखाऊंगा। ये हमारा काम शुरू हो गया है, एक एक करके पार्ट करके आप भी साथ साथ गमले में लाके आप, अगर आपके पास ये मिट्टी नहीं है तो थोड़ा वर्मी कॉम्पोस्ट और मिट्टी देकर आप इस तरह से पुटिंग कर दें।